आदित्य, मेरे मित्र, क्या आप जानते हैं कि पिछले चार से पाँच सालों में तेरह करोड़ तेरह करोड़ बहुत ही गरीब लोग गरीबी रेखा से ऊपर उठ के आए हैं।
हम्म। हम्म। अब आप आंकड़े आंकड़े हाँ।
जो सबसे न्यूनतम रेखा मिडिल क्लास में न्यूनतम लेवल पर है, उनका भी लेवल बढ़ा है। लगातार जब आप पूरे पब्लिक गुड्स का फ़ायदा और अच्छी नीतियों के तहत करप्शन और पिलफरेजेस के बगैर <clears throat> लोगों तक पहुंचाएँगे, <clears throat> अर्थव्यवस्था को मजबूत रखेंगे, इन्फ्लेशन से दूर रखेंगे और अपनी इकॉनमी को बहुत ही प्रूडेंटली चलाएँगे, तो आप देखेंगे कि जो, जो गरीब जो तबका है उसका फ़ायदा होगा और जो हो रहा है। The very fact that there are thirteen crore Indians less poor than they were five years back is a testament to the fact that the inequalities are being eased out, and they should be. I agree with you.
Less poorer का क्या मतलब होता है? गरीब तो गरीब ही होता है ना उसमें।
नहीं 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 एब्जेक्ट poverty है, नहीं नहीं एब्जेक्ट poverty है।
आप
अरे जब गरीब एक, एक गरीब है, अब अब 800 करोड़, 800 करोड़, अरे तुम आप आठ पहले कभी हुआ है तब से पूरे पूरे वर्ल्ड की, पूरे वर्ल्ड की, पूरे वर्ल्ड की नहीं आज के दौर में पूरे वर्ल्ड की सबसे बड़ी पीडीएस स्कीम आठ मैं मैं देखिए आपका बहुत ज़रूरी सवाल है कि इकोनॉमिक इनइक्वालिटी का, और जहाँ पे कुछ ऐसे हमारे उद्योगपति हैं जो बहुत ही ज़्यादा जिनके पास पैसा है प्रतिदिन का, आपने उनका प्रॉफिट बताया हमको।
आपने उसको दो रोटी दे दी। आप आपने आपने चलो पहले का आप छोड़ो, अब आप वही बात आप कंपेयर कर रहे हैं। हाँ। इसका आप बता दो।
आ, लेकिन आप देखेंगे कि पिछले पाँच सालों में पूरे भारत में जो एब्जेक्ट सबसे गरीब अवस्था में जो रह रहे थे लोग, उनका इजाफा हुआ है और वो गरीब नहीं रहे हैं, जो उसकी जो उसकी व्याख्या है। और तेरह करोड़ भारतीय poverty से निकले हैं, एलिविएशन ऑफ poverty, मतलब पूरी तरह से आप गरीबी को जो हटाने की बात जो indiragandhi कहती थी वो अब हो रहा है। इसके अलावा आप देखेंगे पूरे कोविड महामारी में गरीबी मुल्क है हमारा, आपने अभी जिक्र किया इकोनॉमिक, अस्सी करोड़ भारतीयों को, कितना बड़ा नंबर है, मतलब पूरे के पूरे यूरोप नेशंस कई बार तीन चार तो गुना भी इसमें फिट आ जाएंगे।
हाँ, इतनी इतनी है, हाँ।
अस्सी करोड़ भारतीयों को मुफ्त में खाना मिला है जो अभी भी मिल रहा है। ये अपने आप में बहुत बड़ी चीज़ें हैं और ये अपने आप में बताती हैं कि हमारा जो वेलफेयर मॉडल है वो कितना स्ट्रॉन्ग है और कितना प्रो पुअर है। तो वो इकोनॉमिक इनइक्वालिटीज़ हैं और वो ऐसी ही कम होंगी जब तक सरकारी केंद्रीय welfare schemes without pilferages, without middlemen, better digital infrastructure के तहत लोगों तक वो फ़ायदा पहुंचाएंगी। जो एब्जेक्ट poverty में गरीब रह रहा है उसकी जगह बेहतर होगी, उसको आयुष्मान भारत या किसी भी मेडिकल स्कीम से में उसको एक समाधान मिलेगा अपनी मेडिकल जो उसकी ज़रूरतें हैं उसका, और उसको कम से कम भुखमरी में तो उसकी मौत नहीं होगी, उसे खाने पीने को मिलेगा। हाँ, और उसको लेकर अर्थव्यवस्था अगर मजबूत होगी तो उसके रोज़गार के तरीके।
चलो ये आपकी सही बात है, पर आप बहुत पॉलिटिकली करेक्ट बोल रहे हैं। Let it be.
मैं बोले, मैं सच बोल रही हूँ, मैं करेक्ट बोल रही हूँ।
अच्छा मैं मैं
अस्सी करोड़ लोगों को मिल रहा है, कोई डिस्प्यूट नहीं कर सकता।
नहीं ठीक नहीं सही बात है।
तेरह करोड़ भारतीयों का गरीबी रेखा से ऊपर आना एक बड़ी बात है। ये पॉलिटिक्स नहीं है, ये रियलिटी है।
नहीं मैं इसी बात में एक एडिशन कर दूँ। नाइनटीन सेवेंटी थ्री में stevejobs india आए थे, जब वो कॉलेज से ड्रॉप आउट कर दिए गए अपने दोस्त के साथ घूमने के लिए। तो वो नैनीताल वगैरह भी गए और कई जगह पे गए। वापस जाते हैं वो, वापस जाके वो बोलते हैं कि ठीक है अध्यात्म है वहाँ, मेडिटेशन है वहाँ। मैंने एक जो इंटरेस्टिंग चीज़ है वो यहाँ वो सीखी कि इंट्यूशंस, इंट्यूशंस मैंने india से सीखा कि वो बड़े ज़बरदस्त तरीके से काम करते हैं। पर मेरे एक मैं एक मध्यम वर्गीय कैलिफोर्निया का लड़का अपने वाइल्डेस्ट ड्रीम्स में इमेजिन नहीं कर सकता था कि कोई इतने गरीबी में भी रहता है। डिस्टर्बिंग है वहाँ की गरीबी, इंसानी सभ्यता इस तरीके से भी रह रही है, ये ये सोच भी नहीं सकता था मैं।
और देखिए, तो आपको खुशी नहीं हो,
उसके बाद india नहीं आया वो।
हम आपको खुशी नहीं होती है कि 73 में उन्होंने ये कहा, और शायद उन्होंने इसलिए भी कहा होगा, बिल्कुल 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 गरीबी के हालात थे वैसे, और वो चाहे वो सहारन अफ्रीका हो और भारत जैसे देश हो, बहुत गरीब गरीबी के हालात रहे हैं।
हम्म मैं जब आप एब्जैक्ट गरीबी और उसकी बात करते हैं तब मैंने कहा है। हाँ।
लेकिन सोचिए वो भारत और आज का भारत, जब apple जो है यहाँ पे बाकायदा ना सिर्फ अपनी मैन्युफैक्चरिंग शुरू करने की बात कर रहा है, बल्कि उसके CEOs कह रहे हैं कि भारत हमारे लिए कितना इम्पोर्टेंट है, और मार्केट भी है और हमारे CEOs चला रहे हैं बड़े-बड़े कंपनीज को।
अब तो मार्केट है ना। हाँ ये भी है, हाँ ये भी है, काफी आगे आ गए हैं।
तो सोचिए, तो हाँ, तो आपने प्रूफ कर दी मेरी बात, ये आपका जो पॉइंट है बिल्कुल सही है।
नहीं मैं तो प्रूफ ही कर रहा था, आप मेरे को बोलने ही नहीं दे रही थी।
हाँ चलिए।
<laughs> मैं तो आपके साथ हूँ, आपके साथ हूँ। <laughs>